Hello YouTube family, good evening. Tejas को मैं आई हूँ डॉक्टर के यहाँ दिखाने और शाम की वक्त डॉक्टर यहाँ बैठते हैं, अपने हॉस्पिटल में नहीं बैठते हैं, तो इस वजह से मैं यहाँ आई हूँ। और क्लिनिक, डॉक्टर की फ़र्स्ट क्लिनिक यही है।
उनकी फर्स्ट
तो
मैं अपना पुरानी चीज़ें नहीं छोड़ सकता।
तो यहाँ पर आई हूँ तो नंबर मैंने लिखवा दिया है, देखते हैं कितनी देर बाद आता है। जो हर बार मुझे कहना पड़ता है, वेट करना पड़ता है, तो चलिए वेट करते हैं।
हम लोग वेट कर रहे थे कि हमारा नंबर आ जाए, तो सब लोग बैठे हुए थे।
तो मैं डॉक्टर के यहाँ से <coughs> आ गई हूँ और मैं जा रही हूँ kitchen में तेजस के लिए कुछ ना कुछ बनाने, क्योंकि तेजस को लग रही है भूख। डॉक्टर के यहाँ से आए हैं हम लोग, तो तेजस को लग रही है भूख, तो देखती हूँ कि क्या बना पाती हूँ फटाफट जो जल्दी बन जाए। तो और तेजस इधर परेशान है, उनका टीवी नहीं चल रहा है, पर रिमोट चलाने की कोशिश कर रहे हैं, रिमोट चल नहीं रहा है। ये देखिए, आपने देखा ना कि तेजस रिमोट चलाने की कोशिश कर रहे हैं, रिमोट चल नहीं रहा है, तो इनको चलाने देते हैं और हम चलते हैं kitchen में। kitchen में क्या बनाती हूँ देखती हूँ।
तो कभी-कभी आपके साथ भी ऐसी सिचुएशन होती है, कहीं से आप आए हो और समझ में नहीं आ रहा है क्या बनाओ, या अचानक से कोई आ जाता है तो सोचो कि क्या बनाऊँ। तो मैं आपको एक बात बताती हूँ, आप अब जाइए अपने kitchen में, फ्रिज को ओपन करिए, कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा जो आप फटाफट दो मिनट पाँच मिनट में बना सकते हो। तो मेरे यहाँ morning में तेजस को मैंने पास्ता दिया था स्कूल के लिए, तो मैंने कुछ ज़्यादा बॉईल कर लिया था पास्ता को, तो वो जो बॉयल पास्ता था तो मैंने उसको फ्रिज में रख दिया था स्टोर करके, तो ठंडियाँ हैं, ख़राब नहीं होता है। तो मैंने तवे पे थोड़ा से ऑयल डाला और उसमें नमक, मिर्चा, हल्दी, थोड़ा से जो है पास्ता मसाला डाला और उसको मिक्स कर दिया। तो हमारा पास्ता दो मिनट में रेडी हो गया था। तो ये टिप बहुत अच्छी है, आप फ्रिज खोलो और आपको कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा। हम वुमेंस जो है ना कुछ ना कुछ अपने दिमाग से बना ही लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तेजस का वाटर बॉईल कर दिया है और मैंने उसको उनकी बॉटल में फिलअप कर दिया है। तो हम मदर्स जो होते हैं ना, बहुत हर चीज़ ध्यान से करते हैं, ख़ास करके जब बच्चे की बात आती है। तो यहाँ पर मैं चेक कर रही थी पानी डालने के बाद कि कुछ है तो नहीं बॉटल में। तो यहाँ पर आया है हमारा डिनर, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी थी, तो वेज कबाब पराठे मंगवाए हैं। मंगवाए क्या, हस्बैंड लेके आए थे जब हम लोग को घर छोड़ गए थे, तब वो लेके आए दोबारा। हमारे तरफ बहुत अच्छे कबाब पराठे मिलते हैं वेज वाले, तो बढ़िया थे, टेस्टी थे। आप कबाब का साइज़ देख सकते हो कितने बड़े-बड़े हैं।
तो बाहर से आया है खाना, और ये मत कहिएगा कि आप जब जब को बाहर से मंगवाते हो, क्योंकि मेरी भी तबीयत नहीं सही है, तो इस वजह से बाहर से आया है। और खाने में कबाब पराठा है, आपने देख ही लिया होगा, वेज है, नॉन वेज नहीं है। तो इधर बैठे हैं तेजस और मेरे नाक में देखिए कितने भयंकर सा दाना निकल आया, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, आँख से पानी निकल रहा है, सर में दर्द हो रहा है, इस वजह से मैं खाना नहीं बना पाई। morning, कैसे हैं आप सब? तो कल का VLOG मैं कंप्लीट नहीं कर पाई थी। खाना खाने के बाद मैं सो गई थी, बहुत ज़्यादा थक चुकी थी। सुबह से काम करते रहो, फिर डॉक्टर क्या जाना, फिर आना, बहुत ज़्यादा थक गई थी। तो सर्दी का भी समय है, तो मैंने सोचा कि आज कंप्लीट कर लेते हैं और आपसे बातें भी कर लेते हैं। इधर मैंने चाय चढ़ा दी, जैसे morning में मेरे यहाँ चढ़ती है। और सुबह सुबह हमारे यहाँ जो है सबको चाय चाहिए होती है। आप सबको क्या, हस्बैंड को चाय चाहिए होती है, तो चाय मैं निकालती हूँ। और आज कैसा रहेगा दिन, तो चाय मैंने निकाल ली है और चलिए दे के आते हैं पतिदेव को। ले, ये लीजिए।
ए, ये बताओ
क्या
कि ये क्या है?
ये वो है?
गुरु जी की दवा।
हाँ दवा है, दवा।
और इसमें फूल वो है।
मैं भी अपनी चाय ले आई हूँ और ये देखिए नाक पे मेरे क्या हो गया है, दाना निकल आया है, जिसकी वजह से मेरे एकदम फनी सी शक्ल लग रही है। कल तेजस भी बहुत ज़्यादा इसका मजाक उड़ा रहा था और हस्बैंड भी। तो आप देख सकते हो कितना ख़राब लग रहा है, मगर अब हो गया है तो क्या कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा पेन है, बहुत ज़्यादा पेन है। इसकी वजह से मेरे सर में और आँख में बहुत ज़्यादा पेन था, तो मुझे पेन किलर खानी पड़ी थी, सोच लीजिए। तो पीते हैं चाय। कभी कभी आज क्या हो रहा है, मुझसे सब कुछ गिर ही गिर रहा है। तेजस अभी सो रहे हैं और मैंने भी नहीं जगाया कि उठ जाए। अभी आठ बज रहा है, मैं जगा दूँगी, नौ बजे तक के जगा दूँगी। सर्दियों का समय है और संडे था, मैंने कहा आराम से सो जाएं, क्योंकि अगर मैं उनको उठाऊंगी तो फिर वो इधर उधर, उस इधर से रूम से उधर रूम में होंगे तो ठंडक लग जाएगी। आप सभी जानते हो तबीयत ख़राब है, तो थोड़ा सा कोशिश ये कर रही हूँ कि आराम मिल जाए इनको। और दूसरी बात ये कि स्कूल की छुट्टी है तो मैंने कहा कि चलो कोई बात नहीं, सोने देते हैं। तो मैं चाय पी लेती हूँ, फिर देखती हूँ, देखती क्या हूँ, मुझे पता है मुझे क्या करना है। जी हाँ, मुझे kitchen के काम करने हैं अपने। तो फिर kitchen के जो डेली क्लीनिंग होती है ना, वो करनी है।
तो चलिए मैं आज आप सबके साथ एक टिप और भी शेयर करती हूँ। कभी-कभी हमारे साथ ऐसा होता है कि आप टिफ़िन बनाते हो या कुछ भी बनाते हो, जल्दी-जल्दी में कुछ ना कुछ आपसे गैस पे गिर जाता है और गिरने के बाद कुछ स्थिति ऐसी हो जाती है क्योंकि उस समय आपके पास टाइम नहीं होता है कि आप गैस को पोंछ सको, सही कर सको। तो मैं आपको बताती हूँ, सबसे पहले आपको एक बाउल में थोड़ा से विम डालना है और उसके बाद उसका पानी जो है गैस स्टोव पे अच्छी तरह से फैला देना है। पाँच से दस मिनट रहने देना है। kitchen वाले कपड़े से आपको क्लीन कर देना है। बहुत आराम से सॉफ्ट होने के बाद वो क्लीन हो जाएगा। फिर आपको करना क्या है, सेकंड स्टेप आपको लेना है जो स्क्रबर होता है kitchen वाला, उससे आपको बहुत अच्छी तरह से इसको स्क्रब करना है। ये देखिए मैं थोड़ा सा सोप लगाकर, विम लगाकर इसको स्क्रब कर रही हूँ। एकदम जो है क्लीन हो जाता है आपका गैस स्टोव, एकदम बढ़िया हो जाता है। क्योंकि अक्सर करके ये चीज़ सबके यहाँ होती है और ये चीज़ होने के बाद हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि ये अब साफ़ नहीं होगा, दाग तो रह जाएगा, मगर ऐसा नहीं है, बहुत अच्छी तरह से क्लीन हो जाता है। तो मैंने क्लीन कर लिया है, आप देख सकते हो गैस स्टोव मेरा एकदम क्लीन हो गया है। kitchen टॉप भी मैं क्लीन कर रही हूँ इसी के साथ। तो आपको ये टिप बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, काम आने वाली है, क्योंकि हम लेडीज़ जो हैं बहुत जल्दी जल्दी काम करते हैं और फिर ये जो होता है कि रह जाता है काम अगर हम ज़्यादा देर तक के उस पर कोई सामान रहने दें। वैसे अगर आपके पास टाइम हो तो morning में तो आप तभी साफ़ कर लो। तो फ्रेंड्स, I hope आज का VLOG आपको अच्छा लगा होगा। छोटी सी टिप्स दी है वो आपको हेल्पफुल लगी होगी। तो अगर हेल्पफुल लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए। फिर मिलूंगी नेक्स्ट डे नेक्स्ट VLOG में, तब तक के लिए बाय।